हेलो गाइड्स, ऑपरेटर्स में आपका स्वागत है दोस्तों। कैसे हो दोस्तों? आशा करता हूँ बहुत अच्छे होंगे और अच्छे रहोगे। तो गाइड्स आप देख सकते हैं एलजी कंपनी का सी टीवी मैं होम सर्विसिंग के लिए गया था। तो इसका आ, इसका प्रॉब्लम ये है कि इसका कस्टमर का बोलना ये है कि इसमें हाफ पिक्चर आ रहा है, यानी ऊपर में ब्लैक है और नीचे ही बस पिक्चर है। तो गाइड्स बस ऐसे ही इसको रिपेयरिंग करेंगे, देखते रहे पूरा वीडियो आखिर तक इसका प्रॉब्लम के लिए, इसका प्रॉब्लम क्यों आ रहा है, कहाँ से आ रहा है। तो चलिए मैं इसको टीवी को आपको दिखाता हूँ। देखिए मेनू मेनू तो सब ओके है, पिक्चर भी सही आ रहा है, लेकिन ऊपर देखिए ऊपर में ब्लैक है, यानी नीचे बस इसका स्क्रीन नीचे वीडियो चल रहा है, लेकिन ऊपर में ब्लैक स्क्रीन है, यानी हाफ पिक्चर आ रहा है। तो गाइड्स ये हाफ पिक्चर का प्रॉब्लम क्यों होता है? वोल्टेज मिसिंग के लिए होता है। तो मैं टीवी खोलूँगा और दिखाऊँगा दिखाऊँगा आपको कि क्यों इसका फॉल्ट है। तो देख लीजिए मैं इसका वीडियो लगा रहा हूँ और इसका साउंड भी तो बिल्कुल ओके है, क्योंकि इसका प्रॉब्लम है बस वीडियो पे। ओके, तो देखिए आप पिक्चर कैसा रहा है, देखिए नीचे पिक्चर है, ऊपर कोई पिक्चर नहीं है। तो गाइड्स आप प्रॉब्लम पूरा ध्यान से देखिए और देख लीजिए आप इसका वीडियो लगा के देखा दिया आपको कि पूरा जो वीडियो है इसको आप देख लीजिए कि इसका फॉल्ट कैसा है। तो गाइड्स चलिए मैं इसको टीवी को खोलता हूँ और देखता हूँ आखिर क्या इसका रीज़न क्या है इसका एज अ पिक्चर आने का। तो चलिए मैं वीडियो टीवी को खोल लेता हूँ। तो प्लीज़ गाइड्स वीडियो अगर अच्छा लगे तो लाइक कर दीजिए और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके जुड़े और प्लीज़ कमेंट करिएगा, क्योंकि आप लोग वीडियो देखते हैं लेकिन कमेंट नहीं करते हैं। कमेंट करना बहुत ज़रूरी है ये, आ, क्योंकि कमेंट से आ, जो है कमेंट से हौसला मिलता है। आ, आप लोगों का कमेंट बहुत ज़रूरी है, क्योंकि आप आ, क्या चाहते हैं, क्या वीडियो कैसा लगा आपको, तो प्लीज़ कमेंट कीजिए। तो गाइड्स चलिए अपना तो काम हो गया, मैं तो इसका बैक कवर खोल दिया गाइड्स। आप क्या करेंगे इसका आ, तो आप थोड़ा सा इसको क्लीन कर लीजिए, क्योंकि क्लीन करने से इसका बहुत अच्छा हो गया। तो देखिए S M D I C यहाँ पे लगा है, तो मैं आई सी आई सी को कोई भी आ, मैं कह, यानी कहीं पे भी वोल्टेज नहीं चेक करूँगा, क्योंकि आपके पास जब भी कंडीशन ऐसा आएगा हाफ पिक्चर या फिर मिडिल पे लाइन है या फिर आपके मिडिल पे लाइन है या साउंड आ रहा है, ओके, वीडियो नीचे कटा है ऊपर कटा है, तो ऐसा जब भी आपके फॉल्ट आएगा तो आप सिर्फ वर्टिकल सेक्शन चेक कीजिए। तो मैं देखिए एक ग्राउंड ले लिया कॉमन का, जो पिक्चर ट्यूब से ले लिया ग्राउंड। तो इसके लिए आपको मल्टीमीटर को 200 के रेंज में सिलेक्ट करना पड़ेगा। तो मैं 200 के रेंज में सिलेक्ट कर लिया। अब क्या करना है, फर्स्ट टाइम इसका वर्टिकल आईसी का वोल्ट चेक करना पड़ेगा। मैं लाइन दे रहा हूँ सेट पे, देख सकते हैं आप, मैं लाइन दे दिया। आप क्या करें, फर्स्ट टाइम चल जाएंगे जो वर्टिकल आईसी है, वर्टिकल आईसी पे। गाइड्स बहुत ही आसान है, बस आपको फॉल्ट के बारे में जानना होगा और वोल्टेज के बारे में जानना होगा। पूरा वीडियो ध्यान से देखिए, आपको नॉलेज मिलने वाली है ऐसे।
तो देखिए वर्टिकल आईसी पे देखिए, तो वर्टिकल आईसी का आप लोग जानते ही हैं, दो सप्लाई, सप्लाई में दो पिन है, इसमें पॉजिटिव वोल्ट आता है, यानी एलजी का जो ए सेट है एटीन से ट्वेंटी वोल्ट तक आएगा। तो देखिए नेगेटिव वोल्टेज सही है हमारा, तो देखिए पॉजिटिव वोल्ट भी एक जगह पे सही है और एक जगह पर देखिए नेगेटिव वोल्ट सही है। ओके, आप देखिए इसका जो नेगेटिव वोल्ट यानी जो नेगेटिव वोल्ट और एक आना चाहिए, यहाँ पे देखिए तो माइनस तीन वोल्ट आ गया, यानी यहाँ पे नेगेटिव नहीं आएगा, तो नेगेटिव आ रहा है वोल्ट जो माइनस तीन है वो वोल्ट ज़्यादा होगा। तो देखिए यहाँ पे डायोड के इस पार में देखिए वोल्टेज उन्नीस वोल्ट है और इस पार में देखिए यहाँ पे उन्नीस वोल्ट है। ओके, तो इसी लाइन को ट्रेसिंग करके आपको आना पड़ेगा। तो देखिए आपको बार बार वोल्टेज दिखा रहा हूँ कि सही है वोल्टेज। आप देखिए यहाँ पे माइनस वोल्ट है और यहाँ पे देखिए पॉजिटिव वोल्ट है। तो गाइड्स देख सकते हैं आप, डायोड की उस पार में प्लस वोल्ट है और इस पार में नेगेटिव वोल्ट। देखिए तो क्या हो रहा है गाइड्स, ये डायोड जो है इंटरनली ओपन हो चुका है, थोड़ा सा शॉर्ट हो चुका है, नेगेटिव में ये नेगेटिव कर रहा है वोल्टेज को और बहुत कम दे रहा है, इसलिए जो ऐसे फॉल्ट आ रहा है हमारा। तो देखिए आप पोजीशन पोजीशन देख लीजिए यहाँ पे डायोड है। तो देखिए ये जो डायोड है, ये जो डायोड है हमारा, इस डायोड की वजह से ऐसा हो रहा है। यहाँ पे जो डायोड है देखिए यहाँ से लाइन देके यहाँ से जा रहा है, देखिए जो पॉजिटिव वोल्ट आना चाहिए वर्टिकल आईसी पे। तो गाइड्स अब क्या करेंगे, अब फिर से आपको दिखा रहा हूँ, देख लीजिए। देखिए नेगेटिव वोल्ट है यहाँ पे, अच्छा से देखिए, देखिए यहाँ पे भी नेगेटिव वोल्ट ही आ रहा है, यहाँ पे भी नेगेटिव वोल्ट ही आ रहा है, क्योंकि यहाँ पे पॉजिटिव वोल्ट आना चाहिए नाइनटीन वोल्ट तक। तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे देखिए ट्वेंटी वोल्ट है। तो गाइड्स यहाँ पे ट्वेंटी वोल्ट है और यहाँ पे माइनस थर्टी थ्री वोल्ट है। तो गाइस इसका देखिए कोई भी फॉल्ट नहीं है, कोई भी कहीं पे भी जाना नहीं, जाने का ज़रूरत नहीं है। यहाँ पे जो डायोड लगा है सिर्फ इस डायोड का ये जो फॉल्ट है, इस डायोड का कसूर है। ओके, ये डायोड जो है इंटरनली शॉर्ट हो चुका है, थोड़ा सा नेगेटिव वोल्टेज दे रहा है और वोल्टेज कम दे रहा है। तो आप क्या करेंगे, इस डायोड को ओपन कर दीजिए। तो देखिए मैं डायोड को ओपन कर रहा हूँ, क्योंकि वर्टिकल आईसी का जो तीन पिन है, यानी तीन इधर जो तीन पिन है और उधर चार पिन है, तो इस तीन पिन में आप लोग जानते ही होंगे कि इस तीन पिन पे मिडिल पिन में नेगेटिव वोल्टेज आएगा और दो पिन में, उसके बाद दो पिन जो रहता है उस दो पिन में पॉजिटिव वोल्ट आएगा। तो यहाँ पे हो क्या रहा है, नेगेटिव वोल्ट सही है, यानी मिडिल का पिन जो है वहाँ पे वोल्ट सही है और एक प्लस वोल्ट है वहाँ पे भी सही है, लेकिन एक पिन में नेगेटिव थ्री वोल्ट है। तो आप क्या करेंगे, आप उसी लाइन को ट्रेसिंग करके जाएंगे। देखिए आपको देखने को मिलेगा एक डायोड से यहाँ पे वोल्टेज दे रहा है, ओके, ए डायोड। तो इस डायोड को आपको देखना पड़ेगा कि डायोड के उस पर सही है या नहीं। अगर सही होगा तो देखिए मैं जो फॉल्ट पाया यहाँ पे, इस डायोड के इस पार में सही था और उस पार में दे रहा है माइनस थ्री वोल्ट। तो बस डायोड ख़राब है और कुछ नहीं है। तो मैं डायोड को निकल रहा हूँ, आप आपको दिखा रहा हूँ पोजीशन नंबर इसका कितना है। तो निकल जा बेटा, आ, तो निकल रहा हूँ मैं। तो गाइड्स अब आपको पोजीशन नंबर देखने को मिल रहा है कि मुझे नहीं मालूम, लेकिन देख लीजिए आप कि हीटसिंक के अंदर रहता है ये डायोड। तो थोड़ा सा थोड़ा सा दिख रहा है पोजीशन नंबर, कैमरा में तो नहीं आ रहा है। तो गाइड्स बस पोजीशन देखने के देखने की ज़रूरत नहीं है। आप वहाँ पे वो, वो जो पॉजिटिव वोल्ट दे रहा है वो दो पिन सर्च कीजिए, यानी ट्रेसिंग कीजिए, नहीं आएगा तो ये डायोड देके जो वोल्टेज दे रहा है इसमें डायोड का डायोड का ख़राब है। तो ये डायोड का नंबर आप देख सकते हैं, डायोड का नंबर मैं बोल देता हूँ फोर डबल जीरो सेवन, यानी चार हज़ार सात इसका नंबर है। तो गाइस क्या करूँगा यहाँ पे मैं एफ आर दो सौ सात डायोड लगाऊंगा। तो ऐसा क्या तो आपके पास नहीं होगा, अगर ये डायोड नहीं है तो आप दो दो जीरो सेवन यानी दो सौ सात डायोड लगा सकते हैं। तो यही डायोड मैं लगाऊंगा। तो क्या करूँगा मैं फर्स्ट टाइम इसको ऊपर से ही लगा दूंगा। तो देख लीजिए आपको नंबर दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ क्योंकि आपको दिख रहा है या फिर नहीं मालूम नहीं, यानी डिस्प्ले में आ रहा है, थोड़ा थोड़ा आ रहा है। तो बस दो सौ सात डायोड लगाइए आप, एफ आर दो सौ सात। तो आप क्या करेंगे, ऊपर से मैं लगाऊंगा इसको और चेक करूंगा, यानी चेक करने के लिए लगा रहा हूँ कि इसमें डायोड लगा के काम होता ही है अपने। अगर काम नहीं हुआ तो कुछ और कंपोनेंट्स चेक करना पड़ेगा। आशा करता हूँ कि गाइड्स ये डायोड लगा के काम हो जाएगा। तो देखिए मैं ऊपर से डायोड को लगा दिया। आप क्या करेंगे, थोड़ा सा उसका जो शोल्डर यानी डिसोल्डर है थोड़ा थोड़ा जगह पे, वो सब थोड़ा सा शोल्डर कर देता हूँ। उसके बाद आपको लाइन दूंगा और सेट को दिखाऊंगा कि पिक्चर कैसा आ रहा है, और इसका वोल्टेज भी मेजर करके दिखाऊंगा कि पहले जो वोल्टेज आ रहा था माइनस थ्री वोल्ट, वो वोल्ट सही हुआ है फिर नहीं। तो गाइड्स आप देखिए क्या होता है।
तो फ्रेंड्स फाइनली हमारा जो प्रॉब्लम था वो सॉल्व हो चुके हैं। क्या बात है, कमाल है। और जो डायोड है वो ख़राब था। और नेगेटिव वोल्ट देखिए, नेगेटिव वोल्ट आ रहा है सही। और देखिए ट्वेंटी वोल्ट सही है, ओके। जो माइनस थ्री वोल्ट था वो सही हो चुके हैं। अब क्या करूँगा, सीधे ही आपको डिस्प्ले की तरफ ले जा रहा हूँ, स्क्रीन की तरफ। और देखिए जो हमारा प्रॉब्लम था, यानी ये भी फर्स्ट टाइम क्या रहा था, ये भी नीचे आ रहा था, ओके, ऊपर कटा था, तो प्रॉब्लम सॉल्व हो गया। तो बस ऐसे ही आपको रिपेयरिंग करना है और कोई बात नहीं। तो मैं ये भी लगा रहा हूँ और आपको पिक्चर भी दिखा रहा हूँ कि पिक्चर कैसा आ रहा है। तो गाइड्स क्या बात है, कमाल है, पिक्चर आ गया, ओके। पिक्चर भी सही आ चुके हैं और साउंड तो बिल्कुल सही है, साउंड का प्रॉब्लम नहीं। तो देख लीजिए आप, और आपको फिर से दिखा रहा हूँ कि इसका प्रॉब्लम क्यों आ रहा था और वोल्टेज क्या इसका हालत है। तो देख लीजिए कहाँ पे है। तो गाइड्स मैं डायोड को खोलूँगा और खोल के अंदर से लगाऊंगा, आपको बस टेस्ट किया इसमें लगा के। तो फिर से आपको थोड़ा सा वोल्टेज दिखाई देता हूँ। देखिए ट्वेंटी वोल्ट आ रहा है प्लस, और इधर भी देखिए, इधर भी आ रहा है जो नहीं आ रहा था फर्स्ट टाइम डायोड के इस पर में, देखिए ट्वेंटी वोल्ट, ओके। तो प्लीज़ गाइड देखते रहें इस ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो। तो मिलते हैं अगले वीडियो से, तब तक के लिए बाय, जय हिंद दोस्तों।